गुड गुड आफ्टरनून बेटा, आज हम पढ़ेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है बेटा? वे सर्वनाम शब्द जिनका प्रयोग कहने वाला, सुनने वाला या किसी अन्य के लिए किया जाता है, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह, वे, मैं, तुम, तुम्हारा, उसका आदि। अब कहने वाला कौन है? कहने वाला यानी मैं जो हूं, मैं अब बोल रही हूं और आप सभी सुन रहे हो, और जब हम किसी अन्य के बारे में बातचीत करते हैं वह होता है पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाला बोलने वाला जो मैं अपने लिए जिन शब्दों का प्रयोग करूंगी वह होते हैं मैं, मुझे, मेरा, हम, हमारा आदि। सुनने वाला यानी तुम्हारे लिए मैं जिन शब्दों का प्रयोग करूंगी वे होते हैं तुम, उन्हें, तुम, आप, आपका आदि। और किसी तीसरे के बारे में जब हम बातचीत करते हैं वे होते हैं वह, वे, उसका, उन्हें, उनका आदि। अब इस आधार पर पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं बेटा। नंबर एक उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, नंबर दो मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, नंबर तीन अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। अब उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है? बोलने वाला व्यक्ति जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करता है उन्हें उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अब बोल रही हूं तो मैं अपने लिए जिन शब्दों का प्रयोग करूंगी वह होते हैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, जैसे मैं, हम, मेरा, हमारा आदि। जैसे मैं सातवीं कक्षा में पढ़ता हूँ, मेरे पिताजी बहुत अच्छे हैं, बारिश हमारी चारपाई, बारिश में हमारी चारपाई भीग गई, हम कल आगरा जाएंगे, मुझे हिंदी पढ़ना अच्छा लगता है, यह नाव मैंने बनाई है। तो यहाँ पर जो मैं, मेरे, हमारी, हम, मुझे, मैंने, ये जो शब्द है मैंने आ, हम अपने लिए प्रयोग कर रहे हैं, यानी बोलने वाला व्यक्ति अपने लिए प्रयोग कर रहा है, तो वे होते हैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा आ जाता है मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है? सुनने वाले के लिए, यानी तुम अब मेरी बातें सुन रहे हो, उनके लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाएगा वे होते हैं मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। जैसे तुम, तुम, तुम्हें, तुम्हारा आदि। जैसे मैं कहूंगी तुम्हारा क्या नाम है, तुम्हें प्रतिदिन सैर करनी चाहिए, आप कहाँ रहते हैं, तुमने काम कर लिया होगा। तो आपके लिए जो जिन शब्दों का मैंने प्रयोग किया है वे होते हैं मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। उसके बाद होते हैं अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाला या सुनने वाला। अब मैं बोल रही हूं, आप सुन रहे हैं, और हम किसी तीसरे व्यक्ति के लिए, किसी अन्य व्यक्ति के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं वे होते हैं अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम।
जैसे वह, उसका, वे, उनका आदि। उदाहरण के लिए जैसे मैं कहूँगी कि वह कल नहीं आया, उन्होंने सबको खूब हंसाया, वे घर बना रहे हैं, उसका पेन गुम गया है। तो यहाँ पर हमने ये जो शब्द प्रयोग किए हैं, वह, उन्होंने, वे, उसका, वे होते हैं अन्य पुरुष वाचक सर्वनाम। अब दूसरा आ जाता है निश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु का निश्चित रूप से बोध होता है, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। यानी इन सर्व, इन शब्दों से उस वस्तु के बारे में निश्चितता होती है, जैसे यह, वह, ये, वे आदि। जैसे यह मोहन की कार है, ये मेरे भाई का घर है, वह लड़का मेरा बेटा है, इसी लड़की ने मेरी मदद की। तो यहाँ पर ये जो शब्द है, यह सोहन की कार है, ये मेरे भाई का घर है, ये सभी जो शब्द हैं, यह, ये, वह, इसी, इनमें किसी वस्तु की निश्चितता के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो ये हो जाते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम। इससे आगे बेटा हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे।